साथियों नमस्कार, वेलकम करता हूं आपका Chaudhari Legal Associates पर। आज हम बात करेंगे सूचना अधिकार अधिनियम में आवेदन और पत्राचार, इनकी समय सीमा क्या है। कई बार सुनने में आता है कि 48 घंटे के अंदर भी सूचना देने का प्रावधान है, और कई बार ये देखने में आता है जब हम लिखा पढ़ी करते हैं, जब हम इसकी प्रोसेस में जाते हैं, तो कई बार ये भी देखने में आता है कि छः महीने हो गए सूचनाएं नहीं दी। तो आखिर नियम क्या है, आखिर कानून क्या है, और क्यों 48 घंटे लोग कहते हैं और क्यों छः महीने तक भी सूचनाएं नहीं मिलती हैं, आखिर क्या वजह है। आज का वीडियो बड़ा महत्वपूर्ण होने वाला है, आप लोग बने रहें Chaudhari Legal Associates पर। और जितने भी मेरे नए और पुराने मेरे व्यूअर्स हैं, मैं उन सबसे रिक्वेस्ट कर दूं कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे लीगल अपडेट आपको तुरंत तत्काल रूप से आपको मिले। और वीडियो को आप लोग स्किप ना करें, आगे पीछे करके ना देखें, आप लोग पूरा वीडियो देखें, जिससे कि वीडियो का जो जो वैल्यू है, वीडियो का जो बेसिक्स है, जो एम है, जो ऑब्जेक्ट है, आपकी समझ में आए। और सबसे बड़ा जो मेरी जो अपील है वो ये है कि वीडियो को आप लोग मैक्सिमम शेयर करें, जिससे कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है कि हम समाज के उस वंचित और गरीब तबके के लिए वीडियो अपना देना चाहते हैं, जिसके पास कोर्ट आने के लिए समय नहीं है, पैसे नहीं है, और वो कहीं ना कहीं पैसे और समय के अभाव में सही लीगल राय ना मिलने की वजह से न्याय से वंचित रह जाता है। तो हमारी मदद करें, उस व्यक्ति तक इस वीडियो को पहुंचाएं, शेयर करें। आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज मैं सूचना अधिकार अधिनियम की धारा सात आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, क्योंकि सूचना अधिकार अधिनियम के जितने भी पत्राचार हैं उसमें समय सीमा क्या होगी। कुछ लोग कहते हैं तीस दिन है, कुछ लोग कहते हैं अड़तालीस घंटे है, कुछ लोग कहते हैं एक साल हो गया। मेरे तमाम कमेंट्स में मेरे व्यूअर्स मुझे लिख रहे हैं कि सर एक साल हो गया सूचना नहीं मिली, सर कुछ नहीं होता सूचना नहीं मिलती, सर कुछ नहीं है और बस ऐसा ही है, सूचनाएं मिलती नहीं है। तो मैं आपको आज बताने वाला हूं कि सूचनाएं कैसे मिलती हैं और कब मिलती हैं, उनकी समय सीमा क्या है। सूचना अधिकार अधिनियम की धारा सात जो है इस बात का सीधे सीधे उल्लेख करती है कि सूचनाएं जो हैं उनका निपटारा जो है वो कितने दिनों में होगा। जी हाँ, सेक्शन सात में डिस्पोजल ऑफ रिक्वेस्ट अपील यानी कि अनुरोध जो आवेदन है उसका निपटारा कैसे होगा, इस बारे में बताया गया। और इसकी जो सब सेक्शन वन है धारा सात की उपधारा एक जो है वो सीधे सीधे उल्लेख करती है कि जब भी कोई आप आवेदन देंगे, अपील देंगे या कोई पत्राचार आप इसमें करेंगे, उसके लिए जो अधिनियम ने जो समय सीमा जो तय की है उसकी समय सीमा तीस दिन है। जी हाँ, आपने अपना आवेदन दिया जनसूचना अधिकारी को, आपके आवेदन देने की तारीख से तीस दिन के भीतर सूचनाएं आपको उपलब्ध करानी होंगी। धारा सात एक में इस बात का स्पष्ट रूप से उल्लेख है। साथ ही यहाँ पर यह भी बताया गया कि वे सूचनाएं जो किसी के प्राण और जीवन से संबंधित होंगी वे सूचनाएं आपको 48 घंटे के भीतर भीतर जनसूचना अधिकारी को उपलब्ध करानी होंगी। धारा सात का सब क्लॉज एक, सेवन सब क्लॉज वन को आप लोग याद रखें। और से सब्सक्राइबर ने पूछा, जब मैंने उनको एक वीडियो मैंने जारी किया जिसमें बताया कि 48 घंटे के अंदर सूचनाएं आप प्राप्त कर सकते हैं, तो बहुत से लोगों ने पूछा सर प्रोसेस क्या है, कैसे है, क्या है। तो मैं उन सबको यहाँ जवाब दे रहा हूँ, बता रहा हूँ वीडियो के जरिए कि धारा सात के सब क्लॉज वन में अगर आपके जीवन से संबंधित, आपके प्राणों के खतरे से संबंधित कोई सूचना है तो आपको 48 घंटे के अंदर अंदर जनसूचना अधिकारी उपलब्ध कराएंगे। इसके लिए धारा सात में उनको बाध्य किया गया है। धारा सात का सब क्लॉज वन जो है, जो 48 घंटे के अंदर सूचना देने के लिए बात करता है, ये सीधे के सीधे मैं आपको बता दूं, जो भारतीय संविधान है उसका जो अनुच्छेद 21 है, article 21 right to life and liberty, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है, उसके अकॉर्डिंग इसको रखा गया है कि जब जो फंडामेंटल राइट्स है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस का, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, जिसको कि बोलते हैं जीवन जीने का अधिकार, उसके उसके अनुसार इसका जो सबसेक्शन बनाया गया है, इसमें आपको जनसूचना अधिकारी आपको आपके जीवन को खतरा है तो उस अनुच्छेद को इसमें शामिल इसलिए किया गया है कि आपके जीवन की रक्षा हो सके, आपके जीवन को बचाया जा सके, आपके प्राण को बचाया जा सके। इसलिए केवल ये सूचनाएं, केवल इस प्रकार की सूचनाएं जिनसे आपके जीवन को खतरा है, वे आपको 48 घंटे में उपलब्ध कराई जाएंगी और जो सामान्य सूचना है वो आपको 30 दिन की समय अवधि में उपलब्ध कराई जाएंगी। धारा सात का क्लॉज वन इस बारे में सीधे सीधे आपको आदेशित करता है और संबंधित जनसूचना अधिकारी को आदेशित करता है कि धारा सात की सब क्लॉज वन को वो याद रखें और आपको जो सूचनाएं हैं वो उपलब्ध कराएं। तो आप लोग हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें, अगर सूचना आपके, आपके परिजन के या किसी भी व्यक्ति के जान या प्राण से संबंधित है, उसकी जान जा सकती है या जान जा चुकी है, जो भी, आपको केवल याद रखना है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता या जीवन के खतरे से संबंधित कोई सूचना है, 48 घंटे के अंदर आप आवेदन देंगे, आपको हैंड टू हैंड वो सूचना मिलेगी। 48 घंटे की समय सीमा लास्ट समय सीमा है, 48 घंटे नहीं है कि 48 घंटे में ही मिलेगी, आपको सूचना तुरंत तत्काल मिलेगी, एक घंटे में, दो घंटे में मिल सकती है। अगर सूचना ढूंढना बहुत मुश्किल है उस कंडीशन में आपको 48 घंटे के अंदर सूचना मिलेगी। अगर 48 घंटे के अंदर आपको सूचना नहीं मिलती है, संबंधित जन सूचना अधिकारी के विरुद्ध सुसंगत धाराओं में एक सौ, एक सौ छियासठ, एक सौ अठासी, दो सौ सात, दो सत्रह और चार सौ बीस के आईपीसी के अनुसार आप लोग संबंधित थाने में जाकर अपनी रिपोर्ट को दर्ज भी करवा सकते हैं। तो धारा सात जो है वो सीधे सीधे समय सीमा का उल्लेख करती है, समय सीमा को बताती है। आप लोग अगर अपना आवेदन दे रहे हैं और 30 दिन तक आपको कोई भी जानकारी किसी प्रकार की नहीं मिली है, तो आप संबंधित अथॉरिटी में जहां से आपने आवेदन किया, जिसको आपने आवेदन किया, उनको अपील दे सकते हैं, प्रथम अपील। अगर आपको सूचनाएं उन्होंने प्रदान कर दी लेकिन आधी अधूरी भ्रामक हैं, उस कंडीशन में पत्र मिलने से 30 दिन की समय अवधि के अंदर आप लोग उनको फर्स्ट अपील दे सकते हैं, या सेकंड अपील का जो टाइम है वो फर्स्ट अपील की प्रोसेस गुजर जाने के बाद 30 दिन का है।
तो आप लोग याद रखें, सूचना अधिकार अधिनियम की धारा सात वन कहती है कि तीस दिन की समय सीमा है। अगर मामला आपके जीवन से संबंधित है तो 48 घंटे मैक्सिमम है, वरना हाथों हाथ सूचना दिए जाने का प्रावधान है। तो आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपकी समझ में आया होगा। बने रहिए Chaudhari Legal Associates के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भीम, जय भारत, जिंदाबाद।